Hello my YouTube family, this is Dr-Fatima Siddiqi MBBS MD। तो आज का मेरा वीडियो का टॉपिक है कि पेशाब अगर किसी का रुक जाता है या रुक रुक कर आता है या पूरी तरह से बंद हो जाता है तो इसके क्या कारण होते हैं, क्या कॉजेज़ होते हैं और उसका क्या ट्रीटमेंट होता है। तो ये पहले मैं कारण बताऊंगी, फिर बाद में ट्रीटमेंट बताऊंगी। तो कारण ये होता है, पेशाब बिल्कुल रुक जाता है या रुक रुक के आता है तो ये हो सकता है यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन में होता है ऐसे। और कभी-कभी जो है मल्टीपल स्क्लेरोसिस नाम की एक बीमारी हो जाती है जिसमें नर्व्स कमज़ोर हो जाते हैं, उसकी वजह से भी जो है ये पेशाब रुक सकता है। इसके अलावा kidney stones की वजह से, ट्यूमर्स की वजह से और प्रोस्टेट ग्लैंड के बड़े हो जाने की वजह से जो है पेशाब की नाली छोटी हो जाती है, नैरो हो जाती है और पेशाब रुक जाता है। तो इसके कई कारण हो सकते हैं। तो हमको इसको जड़ से ख़त्म करने के लिए कारण का इलाज करना पड़ेगा, लेकिन टेम्पररी जो रिलीफ के लिए फ़िलहाल के लिए जो मतलब क्या इलाज है वो उसके बारे में मैं बात कर रही हूँ। जब पेशाब बिल्कुल रुक जाता है तो उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है lasix, तो टू एम एल इंजेक्शन। तो ये जो है lasix में जो होता है फ्रोसेमाइड होता है। तो ये जो होता है पेशाब को बॉडी से बाहर निकालने में, फ्लूइड रिटेंशन को ख़त्म करने में मदद करता है। तो इसको आप आईवी भी दे सकते हैं, यानी इंट्रावेनस और इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन के तौर पर भी ये दिया जाता है। तो जब ये आईवी दिया जाता है तो स्लो दिया जाता है। अगर इसके बाद भी पेशाब नहीं आ रहा हो तो कैथेटराइजेशन किया जाता है। तो कैथेटराइजेशन से जो है मेल फीमेल दोनों में पेशाब आ जाता है। तो उसके बाद जो है और एक एक तरीक़ा ये है कि peshab me jalan भी हो रही हो और दर्द हो रहा हो, क्योंकि जब urinary bladder में ये भर जाता है तो उसमें उसके बाद जो है दर्द भी शुरू हो सकता है, दर्द के साथ पेशाब आता है यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शंस वगैरह में। तो ऐसे वक्त में अल्कलाइजेशन की ज़रूरत होती है। तो इसमें जो है ये ये तकलीफ़ को दूर करने के लिए एक अलग दवा दी जाती है। तो दूसरा जो हम अल्कलाइन अल्कलाइजेशन की ज़रूरत पड़ती है कि सिरप होता है सिटाल नाम का, तो इसमें डाई सोडियम हाइड्रोजन सल्फेट नाम का एक सब्सटेंस पाया जाता है और इसको देने से मतलब पेशाब आ जाता है। तो इसको इस तरह से दिया जाता है कि 10 से 15 एम एल इस सिरप के एक गिलास पानी में मिलाकर सुबह शाम दिए जाते हैं, अगर ये पेशेंट की उम्र 18 साल से ज़्यादा हो या अडल्ट हो। और अगर बच्चा है 7-8 साल का तो 5 एम एल दिया जाता है एक गिलास पानी में मिलाकर सुबह शाम। इसकी वजह से फिर रुका हुआ पेशाब आ जाता है। कभी-कभी टाइफाइड बुखार वगैरह की वजह से भी वक्ती तौर पर पेशाब रुक जाता है। और लेकिन जो असल जड़ है उसका इलाज करना बहुत ज़रूरी है। अगर ये यूरिनरी स्टोन की वजह से हो रहा है तो यूरिनरी स्टोन का इलाज अलग होगा, अगर ये प्रोस्टेट इनलार्जमेंट की वजह से हो रहा है तो इसका इलाज अलग होगा, ट्यूमर्स की वजह से हो रहा है तो इसका इलाज अलग होगा, यूटीआई का इलाज अलग होगा। जड़ से ख़त्म करना बहुत बहुत ज़रूरी है और इस इसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी किडनी स्टोन पर भी और प्रोस्टेट इनलार्जमेंट वगैरह पर भी। तो subscribe my channel. Thanks.